विपक्षी एकता की दूसरे दिन की बेठक बैंगलूर में जारी है 2024 के आम चुनाव में भाजपा को हराने के लिए विपक्ष के 26 दल एक साथ आए है सूत्रों के मताबिक बेठक में विपक्षी दलों के गडबंदन का नाम इंडिया रखने का प्रस्ताव रखा गया है बेठक में शामिल राष्टी जंता दल ने भी ट्विट किया है कि विपक्षी दलों का गडबंदन भारत का प्रतिबिम है आरजएडी ने इंडिया का फुल पॉम बताया इंडिया यानि इंडियन नेशनल डेमोक्रेटिक इंक्लूजिव अलाइंस आरजएडी ने इसके साथ लिखा अप्रधान मंतरी मोधी को इंडिया कहने में भी पीड़ा होगी टीमसी सांसाथ ने भी ट्विट किया चक दे इंडिया वहीं कॉंग्रेस सांसाथ मनिकम टेगोर ने लिखा इंडिया जीतेगी हाला कि अभी नाम को लेकर कोई अधिकारिक बयान नहीं जारी किया गया है शाम चार बज़े बेटक खतम होने के बाद विपक्षी दलों के नेता प्रेस कॉंफरेंस करेंगे इसके साथ बने रही है राजनमा टीवी के साथ धन्यवाग